मॉडियल 6 के इस हिसे में आप सीखेंगे कि वेब नाविगेशन कैसे की जाती है, वेब पेज के अंदर बने हाइपर लिंक्स क्या होते हैं, बुकमार्क्स या फेवरेट्स कैसे बनाए जा सकते हैं, वेब पेज को सेफ और प्रिंट करना भी सीखेंगे. एक पेज या स्क्रीन से दूसरे पेज या स्क्रीन पर जाने के प्रोसेस को वेब नाविगेशन कहते हैं. आप जानते हैं कि जब हम कम्प्यूटर को स्टार्ट करते हैं, तो हमारा बुनियादी मकसद मुक्तलिफ सॉफ्ट्वेस को ओपन करना और उन में काम करना होता है. मसलन अगर हम टाइपिंग करना चाहते हैं, तो उसका मतलूबा प्रोग्राम पहले ओपन करते हैं, फिर इसमें टाइपिंग करते हैं. बिल्कुल इसे तरह अगर हम इंटरनेट के जिरिये मुक्तलिफ इंफिर्मेशन को अक्सेस करना चाहते हैं, तो पहले हम इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं और ब्राउजर को स्टार्ट करते हैं, फिर इसमें यूरेल के जिरिये मुक्तलिफ वेबसाइट को विजिट करते हैं कि पहले हमें उस वेबसाइट का URL मालूम होना चाहिए, जिसको विजिट करना है. याद रहे कि हम पिछले लेसन में बता चुके हैं कि किसी वेबसाइट के URL को ब्राउजर के एड्रेस बार में टाइप करते हैं. इस वक्त हमारे सामने ये Internet Explorer 11 का प्राउजर ओपन है. हम इस प्राउजर के एड्रेस बार में ये URL टाइप करते हैं और फिर Enter की को दबाते हैं. ये देखी, जब वेब पेज मुकमल तोर पर ओपन हो गया, तो हमें ब्राउजर में इस तरह से नज़र आ रहा है. इस section में हम ब्राउजर में backward और forward मुव करना सीखेंगे. लेकिन पहले हम एक मिसाल के जिरिये ये सीखेंगे कि backward और forward से क्या मुराद है. जब हम एक किताब को पढ़ते हैं और हम उसके अगले या पिछले सफाहत पर बहुत आसानी से जा सकते हैं, इसके लिए हम इस किताब के सफाहत को आगे या पीछे पलटते हैं बिलकुल उसी तरह हम एक ब्राउसर में मुख्तलिफ साइट्स को विजिट करते हैं तो हम अगली या पिछली वेब साइट्स पर बैक्वर्ड या फॉर्वर्ड बटन के जिरिये जा सकते हैं आएए अब हम ब्राउसर में बैक्वर्ड मूव करना सीखते हैं आपको इस वक्त इंटरनेट एक्स्प्लोरर का ब्राउसर नजर आ रहा है आप देख रहे हैं कि एड्रिस बार के साथ बाईं तरफ बैक और फॉर्वर्ड के बटन का कलर टिम है यानि अभी हम इनको इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि हमने अभी किसी वेबसाइट को विजिट नहीं किया ये बटन उस वक्त इस्तेमाल होंगे जब हम एक से ज्यादा वेबसाइट को विजिट करेंगे लिहाज़ा आएए सबसे पहले हम Virtual University की वेबसाइट को ओपन करते हैं Virtual University की वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम एड्रेस बार में www.hec.gov.pk को टाइप करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं हमारे सामने Higher Education Commission की वेबसाइट खुल गई है अब हम यहाँ से जीमेल की वेबसाइट को ओपन करते हैं इसके लिए दुबारा एड्रेस बार में www.gmail.com टाइप करके एंटर को प्रेस करते हैं और ये देखें, जीमेल की वेबसाइट ओपन हो गई है यानि हमने इस सेशन में Virtual University, HEC, फिर जीमेल की साइट को विजिट किया है आप देख रहे हैं कि इस वक्त हमें जीमेल का वेब पेज नजर आ रहा है आप ये भी देख रहे हैं कि Back का बटन अब नुमाया हो गया है लेकिन Forward का बटन अभी भी Dim है Forward का बटन उस वक्त एकसेस हो सकेगा जब हम Back बटन को इस्तमाल करेंगे लहाजा हम Back बटन पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि हमें अब HEC का पेज नजर आ रहा है जिसको हमने जीमेल से पहले विजिट किया था आपने ये भी नोट किया होगा कि अब Forward का बटन नुमाया हो गया है आएए अब Forward के बटन पर क्लिक करते हैं ये देखें जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमें अगला पेज यानी जीमेल डाट कॉम नजर आ रहा है हमने Forward और Back के बटन को इस्तेमाल तो कर लिया है अब हम ये चाहते हैं कि यहां से हम Direct Virtual University के पेज पर चले जाएं ऐसा करने के लिए हम Address Bar में बने इस चोटे से एरो पर क्लिक करते हैं ये देखें अब हमें इस लिस्ट में विजिट किये हुए पेजिस के लिस्ट नजर आ रही है हम यहां से Direct किसी पेज पर जाने के लिए किसी URL पर क्लिक कर सकते हैं इस वक्त हम Virtual University पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि अब हमें Virtual University का पेज नजर आ रहा है इसी तरह अब हम यहां से Direct आखरी विजिट किये हुए पेज जीमेल पर जाना चाहते हैं इसके लिए हम दोबारा इस एरो को क्लिक करते हैं फिर इस लिस्ट में से जीमेल डॉट कॉम पर क्लिक करते हैं अब आपको स्क्रीन पर जीमेल का पेज नजर आ रहा है आप Forward, Back और Home पेज पर जाने के लिए View Menu की Go To Option भी इस्तेमाल कर सकते हैं Go To Menu के लास्ट में आपको Visited Web Pages के नाम दिखाई दे रहे हैं आप इन में से किसी पर क्लिक करके मतलूबा वेब पेज पर डारेट भी जा सकते हैं इसके अलावा आप Keyboard की Alt प्लस Left Arrow Key को प्रेस करके Back और Keyboard की Alt प्लस Right Arrow Key को प्रेस करके Forward में जा सकते हैं और Home Page पर जाने के लिए Alt प्लस Home की Keys को प्रेस करें Hypertext Link Hypertext की Term को सबसे पहले Ted Nelson ने अपनी किताब में Define किया इसके मताबिक Hypertext एक Non-Sequential Writing है यानि इसमें Text को एक Sequence या तरतीब से नहीं लिखा जाता बलकि इसमें Information को एक Non-Sequential Order में Present किया जाता है इसमें एक Page दूसरे बहुत से Pages से Connected होता है इन Non-Sequential Pages को आपस में Connect करने के लिए Links Create किया जाते हैं Links एक Page के Word, Picture या किसी भी Object पर Selectable Connection होते हैं जब इन पर Mouse से क्लिक किया जाता है, तो इस Links से Connected Page ओपन हो जाता है ऐसे Links को Hyper Text Links कहा जाता है यानि Hyper Text Links किसी Web Page के ऐसे Elements होते हैं, जिन पर क्लिक किया जाता है तो वो किसी और Web Page या Website पर ले जाते हैं जब Pictures, Graphics, Audio और Video और वीडियो वगेरा पर Links बनाए जाएं, तो इसको Hyper Links के इलावा Hyper Media Links भी कहा जाता है जब आप Web Pages को विजिट करते हैं, तो इन में मुख्तलिफ किसम की Hyper Links बने होते हैं बाज Links Underline होते हैं, बाज का Color डिफरेंट होता है इन Links में एक चीज कॉमन है, वो ये, कि जब किसी Link पर Mouse Pointer को ले जाते हैं, तो Mouse Pointer की Shape तबदील हो जाती है आए इसको एक मिसाल से सीखते हैं आपको इस वक्त ये तीन पिक्चर्स नजर आ रही हैं आए, इन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इन में से कौन सी पिक्चर Hyper Link है ये देखें, जब हम Mouse Pointer को पहली पिक्चर पर ले गए हैं, तो Mouse Pointer की Shape तबदील नहीं हुई, यानि ये Hyper Link नहीं है इसी तरह जब हम Mouse Pointer को दूसरी पिक्चर पर ले गए, तो भी Mouse Pointer की Shape तबदील नहीं हुई, यानि ये भी Hyper Link नहीं है लेकिन आप देख रहे हैं कि जब हम Mouse Pointer को तीसरी पिक्चर पर ले गए हैं, तो Mouse Pointer की Shape तबदील हो गई है, यानि ये Hyper Link है, इस पर क्लिक करने से एक और पेज ओपन हो गया है ज्यादता लिंक्स हमें किसी वेब पेज पर ले जाते हैं, ताहम बाद ऐसे लिंक्स भी होते हैं जिनको जब Activate किया जाए, तो वो किसी फाइल को Download करते हैं कुछ ऐसे लिंक्स भी होते हैं, जिनको क्लिक करने से कोई Multimedia File Play होती है, जिसमें Online, Music, Video वगएरा शामिल है किसी भी वेब पेज में तीन तरह के लिंक्स होते हैं, As Text, As Image Maps, As Picture टेक्स पर लिंक दिखाने के लिए इनको Highlight किया जाता है और इनका रंग भी मुख्तलिफ होता है, मसलन, इस वेब पेज में ये Text Links हैं पाज उकात, कोई Picture भी लिंक के तौर पर इस्तमाल होती है, मसलन, इस वेब पेज में ये Picture Links हैं, जब इन पर क्लिक किया जाएगा, तो Relevant Page ओपन होगा Image Map एक सिंगल पिक्चर होती है, लेकिन इसमें एक से ज्यादा Links बने होते हैं इस पर क्लिक करके हम इस Image से Connected मुख्तलिफ Links को ओपन कर सकते हैं जब हम ब्राउजर में किसी Link को Activate करते हैं, तो इस Link से Connected Page ज्यादा तर इसी Window में ओपन होता है लेकिन ऐसा भी मुम्किन है कि किसी Link को एक नई Window में Activate करें, आईए इसे सीखते हैं इस वक्त हमने ब्राउजर में Wikipedia का पेज ओपन किया है हम इसके Feature Content से Connected Page को एक नई Window में ओपन करते हैं इसके लिए पहले हम Mouse Pointer को बाएं तरफ मौझूद, Feature Content के Link पर ले जाते हैं, फिर इस पर Right Click करते हैं अब हम Open in New Window पर क्लिक करते हैं आप देख रहे हैं कि Feature Content का पेज एक नई Window में ओपन हो गया है इसके इलावा ये भी पता चल रहा है कि Wikipedia का Main Page भी Open है इसके इलावा अगर आप एक ही विंडो में इस लिंक को Open करना चाहते हैं तो इस लिंक पर Right Click करें और Open in New Tab की Option पर क्लिक करें ये देखें, Feature Article का पेज पहले वाली टैब के साथ दूसरी टैब में Open हो गया है इससे सेम विंडो ही में एक और टैब का इजाफा हो जाता है और Navigation बहुत ज्यादा आसान हो जाती है जैसे कि आप देख रहे हैं Bookmark जब हम किसी किताब को पढ़ते हैं और किसी खास पेज को याद रखना हो तो उसके लिए हम उस पेज पर Bookmark लगाते हैं इससे ये फाइदा होता है कि दूसरी दफ़ा उस पेज को देखने के लिए हमें पूरी किताब को नहीं खोलना पड़ता बलके Bookmark के जरिये डाइरेक्ट उस पेज पर चले जाते हैं बिलकुल उसी तरह जब हम इंटरनेट को इस्तमाल करते हैं और मुख्तलिफ वेबसाइट्स को विजिट करते हैं तो बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स होती हैं जो हमें पसंद आती हैं और हम उन वेबसाइट्स को विजिट करना चाहते हैं ऐसा करने के लिए किताब की बुक मार्क की थरा ब्राउजर भी हमें ये सहूलत मुहाया करते हैं कि हम अपने पसंदीदा वेब पेजर्स की लिस्ट का रेकॉर्ड रखें ताके उन पेजर्स को दुबारा उपन करने में असानी हो। कुछ वेब ब्राउजर में इनका नाम बुक मार्क है और कुछ में इनको फेवरेट्स कहा जाता है। कैसे एड़ करते हैं। सबसे पहले हम ब्राउजर को ओपन करते हैं फिर इसमें उस पेज को ओपन करते हैं जिसको हमने फेवरेट बनाना है। हम वर्चुल युनिवरसिटी की वेब साइट को फेवरेट्स की लिस्ट में एड़ करना चाहते हैं। लहाजा, पहले Virtual University की साइट को ब्राउजर में ओपन करते हैं। इसके बाद हम Menu Bar से Favorites को क्लिक करते हैं और हमारे सामने जो Menu ओपन हुआ है, उसमें Add to Favorites पर क्लिक करते हैं। अब हमें ये Dialog Box नजर आ रहा है। हम इसमें Name के Box में Virtual University of Pakistan में Off Pakistan को Delete करते हैं। यानि Favorites की लिस्ट में हम इसका नाम Virtual University रखना चाहते हैं। इसके बाद हम Add के बटन को प्रेस करते हैं। लीजिए, हमने Favorites की लिस्ट में एक Website अड़ कर ली है। आए, अब हम ये देखते हैं कि क्या वाकई Favorites की लिस्ट में Website अड़ हुई है या नहीं। इसको चेक करने के लिए हम Favorites के मेन्यू को दुबारा ओपन करते हैं। इसके लास्ट में देखने से ये पता चल रहा है कि Virtual University की Website Favorites की लिस्ट में Add हो गई है। आए, हम ये देखते हैं कि अगर हम ब्राउजर को क्लोज करके दुबारा ओपन करें तो Favorites की लिस्ट में Add की गई Websites सेव होती हैं या नहीं। इसके लिए हम पहले ब्राउजर को क्लोज करते हैं, फिर हम बताएगे तरीके के मताबिक ब्राउजर को दुबारा ओपन करते हैं। फिर हम Menu Bar में से Favorites के Menu को ओपन करते हैं। आप देख रहे हैं कि इसमें Virtual University का वेब पेज सेवड है। हमने Favorites की लिस्ट में Web Pages एड करना तो सीख लिया है। आईए, अब हम ये सीखते हैं कि Favorites की लिस्ट में Web Pages की तादाद बहुत ज्यादा हो जाए तो इसको Organize कैसे करते हैं। इस सेक्शन में Favorite की लिस्ट को Organize करने के लिए हम Folder Create करने का तरीका सीखते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम Favorites के मेन्यू को ओपन करते हैं। फिर इसकी Option Organize Favorites पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने ये Dialog Box ओपन हो गया है। इसमें नए Folder को Create करने के लिए हम New Folder को क्लिक करते हैं। ये देखें, New Folder के नाम से एक Icon इस Dialog Box की Main Window में Foreign Create हो गया है। इसको आप अपनी मर्जी से कोई भी नाम दे सकते हैं। हम इसमें Folder के नाम के लिए FV Page List टाइप करते हैं। फिर हम Enter की को प्रेस करते हैं। आप देख रहे हैं के FV Page List के नाम से एक Folder Create हो गया है। आखिर में हम Close के बटन पर क्लिक करते हैं। लीजिए, हमने नया Folder तो Create कर लिया है। आए, इसमें Web Pages एड़ करना सीखते हैं। इस वक्त हमने Yahoo.com का पेज ओपन किया हुआ है। इसको हम Favorites के FV Page List के Folder में Save करना चाहते हैं। ऐसा करने के लिए हम Favorites के Menu को Open करते हैं। फिर इस Menu की पहली Option, Add to Favorites पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने ये Dialog Box ओपन हो गया है। इसमें Name के साथ बने Box में जो Web Page ओपन है, उसका नाम यानी Yahoo लिखा हुआ नज़र आ रहा है। इसके बाद हम Create In की Window में FV Page List के Folder पर क्लिक करते हैं। इसके बाद हम Add के Button को क्लिक करते हैं। लीजिए, Yahoo का Web Page Favorites में Add हो गया है। इसको Confirm करने के लिए हम Favorites के Menu को दुबारा खोलते हैं। लेकिन ये क्या? याहू का पेज तो इस Menu में कहीं नज़र नहीं आ रहा है। अलबता, FV Page List के Folder के साथ एक Arrow नज़र आ रहा है। आईए, इस पर Mouse Pointer लेकर जाते हैं। जैसे ही हम Mouse Pointer को FV Page List के Folder पर ले गए हैं। आप देख रहे हैं कि इसके Sub Menu में याहू का Short Cut आईकॉन नज़र आ रहा है। ये इस बज़ा से है क्यूंकि हमने याहू को FV Page List के Folder में एड़ किया था। लहाजा वो हमें अलहदा से नज़र नहीं आया। हम इसको क्लिक करके बहुत आसानी से इन Web Pages को Open कर सकते हैं। Delete Favorites जब हमें Favorites की लिस्ट में से कुछ Web Pages की जरूरत नहीं रहती, तो ऐसा भी मुम्किन है कि हम फालतू और गहर ज़रूरी Favorites और Folders को जब चाहें डिलीट भी कर सकते हैं। आईए इसको सीखते हैं। इस वक्त हमने Internet Explorer के Browser को Open किया हुआ है। इसमें हम पहले Favorites के Menu को Open करते हैं और फिर इसमे Organize Favorites पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने Organize Favorites का Dialog Box Open हो गया है। हमें इसमें जो Window नजर आ रही है, इसमें से हमने पहले वो पेज सेलेक्ट करना है जिसको डिलीट करना है। हम यहां से Virtual University को सेलेक्ट करते हैं। इसके बाद इन चार बटन्स में से Delete के बटन पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि VU का Web Page Favorite की लिस्ट में से Delete हो गया है और अब नजर नहीं आ रहा। इसी तरह हम Web Page को Delete करने के बाद FV Page List को भी Delete कर सकते हैं। इसके लिए हम FV Page List के Folder को सेलेक्ट करते हैं। फिर Delete की Option पर क्लिक करते हैं। हमें ये Message नजर आ रहा है। इसका मतलब है कि वाकई हम Favorites के Folder और उसके अंदर Saved Web Pages को Delete करना चाहते हैं। अब हम अगर Delete या Yes के बटन को प्रेस कर दें, तो Folder Delete हो जाएगा। लेकिन फिलहाल हम इसको Delete नहीं करते। हम Organize Favorites के Dialog Box को Close करने के लिए Close के बटन को क्लिक करते हैं। Favorite Bar Favorites के साथ आप जबरदस काम ये कर सकते हैं कि अपने आम या बहुत ज़्यदा इस्तमाल होने वाले Web Pages को Menu Bar के इलावा नई बार में देख सकते हैं। ताकि किसी भी Website को बहाँसानी सिंगल क्लिक से Open कर सकें। ऐसी बार को Favorite Bar कहते हैं। यानि आप अपने Favorites को अपने ब्राउजर के टूल पार में दिखाने के लिए उनके Shortcut क्रियेट कर सकते हैं। इसका ये फाइदा होगा कि आप जैसे ही उन आइकॉन्स पर क्लिक करेंगे, तो आपके सामने वो Web Page फॉरण ओपन हो जाएगा। आईए इसे सीखते हैं। आप Favorite Web Pages के Shortcut आइकॉन्स तमाम ब्राउजर में क्रियेट कर सकते हैं। हम इस वक्त Internet Explorer 11 के ब्राउजर को इस्तमाल करेंगे। सबसे पहले हम Favorite Bar को अपनी टूल बार में लाने के लिए View पर क्लिक करते हैं। अब अपने माउस पॉइंटर को टूल बार के ऊपर लाते हैं। अब जो लिस्ट ओपन हुई है, उसमें से Favorite Bar पर क्लिक करते हैं। तो ये देखें, अब हमें टूल बार में Favorite Bar भी नज़र आ रही है। इस वक्त हमने Virtual University की वेबसाइट को ओपन किया हुआ है। आईए, इसको Links के Favorite Bar में अड़ करते हैं। इस दफ़ा हम Favorites के मैन्यू को ओपन करते हैं, फिर इसमें Add to Favorite Bar की ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। अब आप देख रहे हैं कि Favorite Bar में VU के शॉर्ट कट का भी इजाफा हो गया है। यानि हम VU की वेबसाइट को Favorite Bar से भी ओपन कर सकते हैं। हम Favorites की लिस्ट को Organize Folder के Dialog Box में देखने के अलावा ऐसा भी कर सकते हैं कि उन्हें ब्राउजर की स्क्रीन में Left साइट पर देख सकें। आईए, इसे सीखते हैं। इस वक्त आपके सामने Favorites का आईकॉन नज़र आ रहा है। आए, इस पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि इसका क्या मतलब है। ये देखें, जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं तो हमें एक विंडो नज़र आ रही है। इसे Explorer Bar कहते हैं। इस वक्त Explorer Bar की Heading में Add to Favorites लिखा हुआ है और नीचे Favorites की टैब में Web Pages की लिस्ट नज़र आ रही है। हम यहां से भी Favorite Web Pages को Add और Organize कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले हम इस Explorer Bar को मुस्तकिल तोर पर यहां सेट करते हैं। इसके लिए हम यहां इस आईकॉन पर क्लिक करते हैं। तो देखिए, यह बार स्क्रीन के अंदर ही सेट हो गई है। और स्क्रीन अब दो हिस्सों में तक्सीम हो गई है। दाएं हिस्से में Web Sight के Content नज़र आ रहे हैं। जबके बाएं तरफ Explorer बार नज़र आ रही है। हम Mouse Arrow की मदद से इस स्क्रीन के एरिया को कम या ज्यादा कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं। अगर हम यहां से किसी पेज के आईकॉन पर क्लिक करते हैं। तो वो पेज ओपन हो जाएगा। मसलन हम इस फोल्डर पर क्लिक करते हैं, फिर इसके बाद इस वेब पेज के आईकॉन पर क्लिक करते हैं। आप देख रहे हैं कि अब हमें उस वेब पेज के कॉन्टेंट्स नज़र आ रहे हैं जिस पर हमने क्लिक किया था। इस एक्स्प्लोर बार को क्लोज करने के लिए हम एड तू फेवरिट्स की हेडिंग के साथ बने क्रॉस के बटन पर क्लिक करते हैं। इस सेक्शन में हम वेब पेज के टेक्स्ट, इमिज, डेटा वगेरा को डुप्लिकेट करना सीखते हैं। डुप्लिकेट का मतलब होता है किसी सेम इन्फरमेशन को एक से ज्यादा जगा पर देखना, जिस तरह Microsoft Word में हम कॉपी और पेस्ट की ऑप्शन से एक इन्फरमेशन को एक से ज्यादा जगों पर देखते हैं, बिलकुल उसी तरह हम वेब पेज के टेक्स्ट डेटा, इमिज या URL को किसी भी प्रोग्राम, मसलन वर्ड या Excel में डुप्लिकेट कर सकते हैं। हम ये चाहते हैं कि हम इस इन्फरमेशन को वेब पेज से अपने डॉक्यूमेंट में कॉपी कर लें। आए, इसका तरीका सीखते हैं। इस वक्त हमें ये वेब पेज नजर आ रहा है। हम इसके डेटा को कॉपी करके Microsoft Word में पेस्ट करना चाहते हैं। इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम इस वेब पेज के टेक्स डेटा को कॉपी करने के लिए माउस की मदद से इसे सेлект करते हैं। फिर हम Edit Menu को Open करते हैं, इसमें से Copy की Option को Select करते हैं, लीजिए, हमारा Selected Text Clipboard में Save हो गया है. इसके बाद हम Target Location के बारे में बताते हैं, यानि हम ये बताते हैं कि इस Data को कहां Duplicate करना है. इसके लिए पहले हम Microsoft Word को Open करते हैं. अब हमें Word की स्क्रीन नज़र आ रही है. इसमें हम Home की टैब से Paste की Option पर क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि वेब पेज का Selected Data, Microsoft Word में कितनी आसानी से Copy हो गया है. Saving Web Page Image जिस तरह हमने वेब पेज के Text Data को एक जगा से दूसरी जगा कॉपी किया, बिलकुल इसी तरह हम वेब पेजिस के Images को भी Copy और Paste कर सकते हैं. इसके लिए सबसे पहले हम अपने मतलूबा पेज को Open करते हैं. इसके बाद इस Image पर Mouse से Right क्लिक करते हैं, जिसको Copy करना है. और सब मेन्यू में से Copy की Option पर क्लिक करते हैं. Copy की Option पर क्लिक करने से Selected Image अब Clipboard में Save हो गया है. अब हमें पहले की तरह इस Image को Document में Paste करना है. इसके लिए हम फिर से Paste की Option पर क्लिक करते हैं. आप देख रहे हैं कि हमने वेब पेज की Image को एक Document में Copy और Paste कर लिया है. Saving as a File हमने एक वेब पेज की Text और Images को एक Document में Paste करना तो सीख लिया है. आईए, अब हम ये देखते हैं कि किसी वेब पेज की Graphics या Images को एक File की सूरत में कैसे Save करते हैं. इसका तरीका ये है कि सबसे पहले हम Browser स्टार्ट करने के बाद अपने मतलूबा वेब पेज को Open करते हैं. हम इस Image को File में Save करना चाहते हैं. इसके लिए हम इस Image पर Right Click करते हैं. हमारे सामने ये Sub Menu Open हो गया है. इसमें से हम Save Picture As की Option पर Click करते हैं. अब हमें ये Dialog Box नजर आ रहा है. यहां हम बाएं तरफ Navigation Pan से इसको Save करने की Location को Select करते हैं. इसके लिए हम Pictures के फोल्डर को Select कर रहे हैं. अब File Name के सामने इसका नाम टाइब करते हैं. इसके बाद Save As Type के सामने जो Format Selected है, हम इसको ऐसे ही रहने देते हैं और फिर Save के बटन को प्रेस कर देते हैं. हमने Graphic Image को Save तो कर लिया है. अब हम इस File को Open करके देखते हैं. इसके लिए पहले हम Picture Folder को Open करते हैं. इस Folder में अपनी मतलूबा फाइल पर Double Click करते हैं. तो ये देखें, वही पिक्चर अब हमारे सामने Open हो गई है. File Downloading इस सेक्शन में हम मुख्तलिफ फाइल्स को डाउनलोड करना सीखते हैं. डाउनलोड से मुराद एक Remote Computer के डाटा को अपने कम्प्यूटर में ट्रांसफर करना है. आईए, सबसे पहले किसी टेक्स्ट फाइल को अपने कम्प्यूटर में डाउनलोड करना सीखते हैं. इसके लिए, पहले हम इस वेब साइट को ओपन करते हैं, जिससे हमने फाइल को डाउनलोड करना है. वेबसाइट को ओपन करने के बाद हम इस फाइल पर राइट क्लिक करते हैं जिसको हमने डाउनलोड करना है हमें ये मैन्यू दिखाई दे रहा है इसमें से हम Save Target As की आप्शन पर क्लिक करते हैं जिससे हमारे सामने ये डाइलॉग बाक्स ओपन हो गया है हम इसमें से कोई फाइल नेम टाइप करते हैं इसके बाद बाएं तरफ से डॉक्यूमेंट का फोल्डर सिलेक्ट करते हैं फिर हम Save के बटन पर क्लिक करते हैं इस तरह से हम किसी आउडियो या वीडियो फाइल को भी डाउनलोड कर सकते हैं Saving a Complete Web Page अगर आप किसी वेब साइट को आफलाइन देखना चाहते हैं यानि कि अगर आप इंटरनेट से कनेक्टिड नहीं हैं और आप Virtual University की साइट देखना चाहते हैं तो आपको Virtual University के वेब पेज को Save करना होगा इसके लिए Menu Bar में File पर क्लिक करें और फिर Save As पर क्लिक करें अब आप एक Save Web Page का Dialog Box देख रहे हैं इसमें File Name के सामने File का नाम दें और जहां आप इस File को Save करना चाहते हैं इसका पाच दें और अब Save का Button दबाएं यूँ आपका Page Save हो गया अब आप कभी भी इस Page को देख सकते हैं Printing Web Page आईए, इस Section में हम Web Pages को Print करना सीखते हैं जब हम Web Pages को Print करते हैं तो हमें कुछ मसाइल का सामना करना पड़ता है आईए, पहले इनको Discuss करते हैं बाज Web Pages ऐसे होते हैं जिनकी Width एक सफहे की Width से ज्यादा होती है ऐसे Pages को Print किया जाए तो पूरा Web Page Print नहीं होता इस तरह के Web Pages को Print करने का तरीका ये है कि पहले इन Web Pages को हम Save करते हैं और फिर इनको Print करते हैं इसके अलावा, Simple Printing में Web Pages का Color Data, Black and White, नज़र आता है इसकी वज़ा से इन Pages का मकसद वाज़ नहीं होता उसका हल ये है कि इन Web Pages का Color Print लिया जाए आपको इस वक्त एक Web Page नज़र आ रहा है आए इसको Print करना सीखते हैं सबसे पहले हम File Menu को Open करते हैं और इसमें Page Setup की Option पर Click करते हैं ये देखें हमारे सामने Page Setup का Dialog Box ओपन हो गया है इसमें पहला Section Paper Option का है हम Page Size की Drop Down List को Open करके इस लिस्ट में से मतलूबा Paper Size को Select कर सकते हैं इसमें पहले सी ही Letter Size Selected है हम इसी को Select रहने देते हैं इसके नीचे दो और Options हैं इसमें हम Web Page को Portrait या Landscape Style में Print कर सकते हैं इसके दाएं तरफ Margins के Section में हम Page के Right, Left, Top, Bottom, Margins को Set कर सकते हैं इसी Dialog Box से हम Web Pages के Header और Footer भी Set कर सकते हैं Header हमें Web Page के Top पर नज़र आता है और Footer हमें हर Page के Bottom पर नज़र आता है हम Web Pages के Header और Footer में Title, URL, Page Number और Date की Option सिलेक्ट कर सकते हैं इसके नीचे Change Font का Button है जिस पर क्लिक करके हम Font, Font Style, Size और Color को तबदील कर सकते हैं फिलहाल हम इसे Cancel करके OK का Button प्रेस करते हैं Web Page का Direct Print लेने से पहले बेहतर है के इनका Preview कर लिया जाए Print Preview की Option से हम Web Page को Print करने से पहले देख सकते हैं कि वो Page पर किस तरह से नज़र आएगा आएए, एक Web Page को Print Preview मोड में देखना सीखते हैं इसका तरीका ये है कि पहले हम File Menu को Open करते हैं फिर इसमें Print Preview की Option पर क्लिक करते हैं हमें Web Page अब Print Preview मोड में नज़र आ रहा है हम इस मोड में रहते हुए Web Page की Printing Option में कोई तबदीली नहीं कर सकते अलबता, टूल बार के जरीए यहां से Print का View तबदील करके देख सकते हैं कि Print किस तरह का आएगा इसके इलावा, नीचे इन बटन्स के जरीए अगले या पिछले Web Pages को देख सकते हैं प्रिंट प्रिव्यू से वापस Normal Mode में आने के लिए हम Cross के बटन पर क्लिक करते हैं अब इस Web Page को प्रिंट करने के लिए पहले हम File Menu पर क्लिक करते हैं फिर इसमें से Print की Option पर क्लिक करते हैं सबसे पहले, Select Printer का section है यहां हमें वो Printer नजर आ रहा है जो हमारे Computer से Attached है हम इसी को Selected रहने देते हैं अगला section इसमें Page Range का है इस वक्त इसमें All की Option मुंतखिब है यानि इस वक्त अगर Print लिया जाएगा तो तमाम Pages का Print निकलेगा Page Range में अगली Option Selected की है इसकी मदद से हम Web Page के Selected Portion को Print कर सकते हैं Current Page की Option से सिर्फ वो Page Print होता है जो उस वक्त स्क्रीन पर नजर आ रहा होता है यह Option उस वक्त काम करती है जब Web Page में एक से ज्यादा Pages हो हम Pages की Option में कुछ खास Pages को Print कर सकते हैं लेकिन हम सिर्फ पहले Page को Print करना चाहते हैं इसके लिए हम यहाँ Box में Number 1 को Type करते हैं इसी Dialog Box में एक Section Number of Copies का भी है यहां से हम Web Pages की एक से ज्यादा Copies Print कर सकते हैं Number of Copies को हम Up और Down Arrow को Click करके Define कर सकते हैं लीजिए, अब हम Web Pages का Print Out लेने के लिए इसी Dialog Box में से Print की Option पर Click करते हैं आप देख रहे हैं कि जैसे ही हमने Print पर Click किया है Web Page हमारे Computer के साथ Attached Printer पर Print हो रहा है और यह उस Web Page के पहले Page का Print Out हमें मिल गया है Summary इस Lesson में आपने सीखा कि एक Page या Screen से दूसरे Page या Screen पर जाने के Process को Web Navigation कहते हैं और आपने यह भी सीखा कि Navigation कैसे होती है यानि एक Page से कैसे दूसरे Page पर जाया जाता है किसी Web Page को किस तरह Bookmark किया जाता है और Favorites को कैसे Organize करते हैं एक Web Page के Text, Picture या पुरे Website को Save करने का तरीका भी सीखा हुआ हुआ है